नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का LAST EXAM के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आप लोगों से मिलकर एक अजीब सी खुशी है वो महसूस होती है। और अभी तक LAST EXAM पर एक ही धुरंधर था, लेकिन अब एक और विजार्ड ऑफ मैथ को लेके आ रहे हैं दीपक यादव सर को, और बहुत ही जल्दी आप लोगों से मुलाकात करवाएंगे। और अभी मैं उनके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बता रहा, लेकिन जब लेकर आएंगे तो आप लोगों को पता लगेगा कि एक बड़ा धमाका है वो हम लोग करने वाले हैं। ठीक है, अब काफ़ी बच्चों के मैसेज आ रहे हैं, काफ़ी अलग-अलग वीडियोस देखते हैं और फिर आप लोग मुझे मैसेज करते हैं कि सर वैकेंसीज कब आ रही है, एग्जाम कब होगा, किस हिसाब पर ये जो कैलेंडर वगैरह है वो जारी होते हैं, क्या चल रहा है, मतलब जो अंदरूनी जानकारी है आप लोग आप लोगों की तो इतनी पहचान है, आप लोग पता क्यों नहीं लगा लेते, तो वो सारी चीज़ें हैं वो आपको इस वीडियो में मैं समझाने वाला हूँ और कंप्लीट बिल्कुल डिटेल के साथ में बताऊंगा कि वैकेंसी है वो आपकी कब आ सकती है, क्योंकि मैं हमेशा प्रूफ के ऊपर बात करता आया हूँ और मैं आपको कुछ ना कुछ प्रूफ है वो हमेशा दिखाता हूँ। तो यहाँ इस वीडियो के अंदर भी मैं काफ़ी सारे प्रूफ है वो आपको दिखाऊंगा, आप लोगों को थोड़ा-थोड़ा समझ में आने लग जाएगा कि यार वास्तव में जो मैं हर वीडियो के अंदर कहता हूं कि आपकी वैकेंसी जून के आसपास देखने को मिलेगी, वो मैं ऐसे तो नहीं कहता, आप लोगों को पता है, नहीं तो मैं भी जनवरी बता सकता हूं, मैं भी मार्च बता सकता हूं, क्योंकि कोर्स तो हमारे चल रहे हैं। अगर पहले बताएंगे तो कोर्स ज़्यादा बच्चे लेंगे और ब-, बच्चे ज़्यादा लेंगे तो प्रॉफिट किसको होगा, हमें ही प्रॉफिट होगा। जिन लोगों के कोर्स नहीं हैं वो भी जनवरी या मार्च बता रहे हैं, तो उनको तो कोई इतना कोई ज़्यादा फायदा भी नहीं है, और वो तो सिर्फ आप लोगों को गाइड करने के लिए आप लोग, आ, कंटिन्यू स्टडी करते रहें इस तरीके से वीडियो बना रहे हैं। लेकिन मैं आप लोगों को देखो यार, वे, वो अलग चीज़ है, एक जो हमारा बिजनेस है वो अलग चीज़ है, लेकिन आप लोगों के साथ में जो हम लोग ऑथेंटिसिटी रखते हैं वो एक अलग चीज़ है। बिल्कुल डिटेल में और बिल्कुल आराम से मैं प्यार से आपको समझाऊंगा, आप लोगों को खुद को पता लग जाएगा कि ये वैकेंसी कब आने वाली है। ठीक है, सबसे पहले मैं आप लोगों को काफ़ी दिन से बोलता आ रहा हूं कि हमारी एक बुक है जिसको हम लोग अपडेट कर रहे हैं, कंप्यूटर की बुक, और ये जो बुक है बिल्कुल कंप्लीट अपडेट होके हमारे सामने आ चुकी है। मैं एक बार आपको दिखाना भी चाहूंगा, ये जो बुक है, एक सेकंड का आप लोग होल्ड करना। तो ये जो बुक है वो हमारे सामने बिल्कुल अपडेट होके आ चुकी है। यहाँ पे आप लोगों को अपडेट है वो भी दिख रहा होगा लिखा हुआ, और ये भी बिल्कुल कलरफुल बुक है, आप लोग देख सकते हैं। इसको हमने कलर के अंदर ही छपवाया है, यानी कि ताकि आप लोगों को पढ़ने में बहुत मजा आए। इस बुक के अंदर आप लोगों के हर एक चैप्टर को हमने डिटेल से दिया है और इसमें टोटल 19 जो चैप्टर हैं वो आपके इस बुक में रहने वाले हैं, जो एक बुक के अंदर कहीं भी आपको देखने को नहीं मिलते हैं। सबसे बेस्ट बुक है और इस बुक का जो रिव्यू आया है आज तक का वो यही आया कि सर मैंने इस बुक से पढ़ के 9-10 नंबर लिए हैं, 9-10 नंबर लिए हैं। वो कमेंट वगैरह भी मैं आप लोगों के लिए आ, किसी अलग वीडियो में वो दिखाऊंगा, क्योंकि ये वीडियो थोड़ी लंबी ज़्यादा हो जाएगी। वैसे 200 पेज की ये बुक है अब, और इसमें बिल्कुल कलर में आपको सारी चीजें हैं वो देखने को मिलती हैं। तो आप लोग इस बुक को परचेज करके इसे अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं। अब इस बुक को अभी तक ये जो बुक है वो 200, 250, 300 रुपए तक हमारी सेल होती थी, लेकिन अब मैं आप आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऑफर दे रहा हूं। ये ऑफर है वो बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा क्योंकि अभी लिमिटेड स्टॉक है। इसका नया वर्जन हम लोगों ने प्रिंट करवाया है तो अभी सारा प्रिंट होके हमारे पास नहीं आया है। लेकिन मैं चाहता हूं कि दिवाली के शुभ अवसर पर आप लोग इसके ऊपर एक छोटा सा ऑफर मेरी तरफ से ले लें। तो ये जो बुक है वो आप लोगों को जो पहले ढाई सौ तीन सौ रुपए में मिल रही थी, जो पहले ढाई सौ और तीन सौ रुपए में आपको मिलती थी, ये अभी आपको कितने में मिलेगी? ये अभी आपको एक सौ छब्बीस रुपए प्लस डिलीवरी जो चार्ज है उसके हिसाब से आपको मिल जाएगी, केवल एक सौ छब्बीस रुपए में। क्योंकि इसमें हम लोगों ने अपना सारा मार्जिन वगैरह है वो सारी चीजें हटा दिया, क्योंकि मैं चाहता हूं कि इस बार LAST EXAM का डंका बजे और आप लोग इस बुक से पढ़कर फिर मेरे पास मैसेज करो कि भाई वास्तव में ये जो बुक है ना रामबाण आप लोगों ने हमें दे दी है। तो एक सौ छब्बीस रुपए प्लस डिलीवरी चार्ज में ये अब आप लोग इसे परचेज कर सकते हैं। इसे परचेज अभी ये फ्लिपकार्ट अमेजोन पे नहीं मिलेगी क्योंकि वहां पे दिवाली के बोनस वगैरह ऑफर वगैरह चल रहे हैं, तो वहां पे उन लोगों ने हमें ऑफर देने से मना कर दिया। लेकिन मैं आप लोगों को एक सौ छब्बीस रुपए में प्लस डिलीवरी चार्ज में मैं आपको कैसे पहुंचाऊंगा उसके लिए मैं आपको बता देता हूं। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, जब आप उसके ऊपर क्लिक करोगे तो ये जो बुक है वो आपके पास में एक वेबसाइट के माध्यम से ओपन होके आएगी और इस वेबसाइट पे यहाँ पे बाय now करने के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो पहले तो यहाँ पे अपने एक रजिस्ट्रेशन करके और आईडी पासवर्ड आप लोग बना लीजिए और फिर उसके बाद में आप क्या कर सकते हैं, इस बुक को यहाँ से परचेज कर सकते हैं। परचेज करने के साथ में ही आप अपनी ईमेल आईडी वगैरह से ओटीपी वगैरह डाल के वेरीफाई कर लेना अकाउंट को, और अगर किसी बच्चे को दिक्कत आए तो अपने WhatsApp number पे संपर्क कर सकता है। उसके बाद में इस बुक के ऊपर एक स्पेशल ऑफर और चल रहा है। जैसे ये वेबसाइट है तो यहां पे कोड आपको दिख रहा होगा कि टेन परसेंट ऑफ आपको मिल जाएगा। तो यहां पे वो कोड भी मैं आपको बता देता हूं। अगर आप ये वाला कोड लगाते हैं BWSPECIAL10 तो आपको इसके ऊपर दस परसेंट का ऑफ और मिल जाता है। मान लीजिए कि आपका डिलीवरी चार्ज तीस चालीस रुपए लगता है तो ये आपको लगभग एक सौ पैंसठ या साठ रुपए के आसपास मिलेगी। तो आप ये कोड और लगा देंगे तो पंद्रह रुपए का और फायदा हो जाएगा आपको और ये डेढ़ सौ रुपए तक ही आपको मिल जाएगी। एरिया वाइज है वो आपका डिलीवरी चार्ज लगेगा, तो इस बुक को आप लोग परचेज कर सकते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण जो बात है उसके ऊपर आते हैं।
हम लोगों ने एक कोर्स भी आप लोगों को पता है, हम लोग स्टडी करवा रहे हैं Delhi police के लिए स्पेशल और डेडिकेशन के साथ में। ये जो बैच है मिशन बैच, इसे आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। इस बैच के ऊपर भी दिवाली का सबसे बड़ा डिस्काउंट है, वो आप लोगों को अब मैं दे रहा हूं। ये ऑफर है, ये सिर्फ और सिर्फ आपको WhatsApp पे लेना पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास जैसे एप्लीकेशंस वगैरह हैं उनके ऊपर चार्जेस वगैरह भी करते हैं, तो हम लोग और ज्यादा माइनस में चले जाएंगे आप लोगों की ऑफर की वजह से। लेकिन मैं चाहता हूं कि आप लोग WhatsApp पे संपर्क कर लीजिए, ये आप लोगों को बैच है वो बहुत कम प्राइस में मिल जाएगा। अभी मैं आपको, अभी तक मैंने आपको तीन सौ निन्यानवे रुपए में ये बैच दिया है, अभी आपको केवल और केवल साढ़े तीन सौ रुपए में आपको ये बैच मिल जाएगा। इसमें कंप्लीट चीजें हम लोग पढ़ा रहे हैं स्पेशल। जैसे मैंने दो बार एग्जाम पास करा है, दीपक सर ने अभी तक पांच एग्जाम पास कर लिए हैं, अभी उनके लिए एक वीडियो लेकर आएंगे, फिर आप लोगों को सारी डिटेल आप लोगों को बताएंगे। वर्तमान में Delhi police में हेड कांस्टेबल हैं वो, तो आप लोग सोच सकते हैं इसके अंदर आपको बेस्ट फैकल्टी है वो आपको मिलने वाली है। उसके बाद में ये सारी चीजें हैं, ये सभी टीचर्स हैं वो इसमें पढ़ा रहे हैं अच्छा कंटेंट के साथ में। मैं आपको बैच भी एक बार दिखा देता हूं। जैसे ये हमारा बैच है मिशन बैच, तो आप लोग यहां पे जाएंगे तो अपना किसी क्यूआर कोड की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। आप लोग WhatsApp पे मैसेज करिए, वहां पे हम आपको एक क्यूआर कोड पेमेंट करने के लिए दे देंगे, उससे आपको साढ़े तीन सौ रुपए में ये बैच मिल जाएगा। एप्लीकेशन पे ये जो बैच है वो छह सौ रुपए में ही आपको मिलेगा, क्योंकि वहां पे डिलीवरी सॉरी जो एप्लीकेशन चार्जेस वगैरह हैं वो ज्यादा हो जाते हैं, उस तरीके से फिर और भी ज्यादा लॉस में चले जाते हैं। तो यहाँ पे ये जो बैच है इसमें आप लोग जब व्यू कोर्स करेंगे तो यहाँ पे सारे टीचर्स के जो वीडियोज वगैरह हैं वो सारे वीडियोज वगैरह आपके आ जाएंगे। हर क्लास के अंदर आपको क्या मिलेगा, आपको पीडीएफ वगैरह मिलती है, क्लास के क्विज वगैरह मिलते हैं, ये सारे टॉपिक आप लोग देख सकते हैं। इस तरीके से हम लोग आप लोगों को पढ़ाते हैं। तो यहाँ पे क्लास भी मिलेगी, पीडीएफ भी मिलेगा, उसका प्रिंट भी आप लोग निकलवा सकते हैं, साथ में क्विज भी है वो हर क्लास के साथ में आपको देखने को मिलेगा। तो ये तो बैच है हमारा, इसे साढ़े तीन सौ रुपए में ले सकते हैं। WhatsApp नंबर मैं आपको बता देता हूं एक बार, चौरानवे इकसठ इक्कीस चौसठ चौरासी, ये WhatsApp नंबर हमारा है। और इस नंबर पे आप लोग मुझे क्यूआर कोड लिख के मैसेज करेंगे तो आपको ये जो बैच है वो केवल और केवल साढ़े तीन सौ रुपए में हम लोग दे देंगे। कई लोग सोचते हैं WhatsApp पे कि सर हम आपको पेमेंट कर देंगे तो हमारा बैच चालू होगा कि नहीं होगा। मेरे भाई बिल्कुल ऑथेंटिक हैं और आप लोग पेमेंट करेंगे उसके 10 मिनट के अंदर अंदर आपका बैच है वो आपको दे दिया जाएगा स्टार्ट करके, चालू करके, ठीक है। तो यहाँ पे ये बैच है, आप लोग इसे ले सकते हैं। साढ़े तीन सौ रुपये मिल रहा है, इससे ज्यादा कम नहीं कर पाएंगे क्योंकि पहले हम लोगों ने तीन सौ निन्यानवे रुपए का ऑफर दिया था, लेकिन अब दिवाली है तो थोड़ा बड़ा ऑफर तो बनता ही है, तो और इसमें पचास रुपए हम लोगों ने कम कर दिए आप लोगों के लिए। तो ये वैलिड है आप लोगों की दिवाली तक, आप इसे परचेज कर सकते हैं। इसके बाद जो क्लासेज वगैरह है वो रेगुलर मिलेंगी। जो बच्चे अदर जैसे कई लड़कियां बोलती हैं कि सर मेरे पास पेमेंट करने का ऑप्शन नहीं है, मैं कहीं और से पेमेंट करवाना चाहती हूँ, तो वो बिल्कुल करवा सकते हैं। आप क्यूआर कोड लेकर किसी से भी पेमेंट करवाओ, बैच आपके नंबर पे स्टार्ट हो जाएगा। इसमें लाइव प्लस रिकॉर्ड क्लासेस सभी कुछ मिलता है आपको, 200 200 मॉक टेस्ट भी आपको मिलते हैं, संडे टेस्ट भी आपको मिलता है, साथ में क्लास के पीडीएफ, प्रैक्टिस पीडीएफ, क्विज वगैरह और कंप्लीट सिलेबस आपको करवा रहे हैं, बिल्कुल ओरिएंटेड Delhi police को लेकर, ठीक है। तो इस बैच को आप लोग आराम से ज्वाइन कर सकते हैं, केवल और केवल साढ़े तीन सौ रुपए में आपको मिल जाएगा। इस नंबर पे क्यूआर कोड पे आप लोग इस नंबर पे मैसेज करके क्यूआर कोड ले सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं किसकी, Delhi police की नई भर्ती की, कि ये भर्ती है वो आप लोगों की कब आएगी। उससे पहले मैं आप लोगों को कुछ चीजें हैं वो समझाना चाहता हूं, फिर आप लोग खुद अंदाजा लगा लेंगे कि ये वैकेंसी है वो आपको कब देखने को मिलेगी। देखो, सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो पिछली वाली वैकेंसी की बात करते हैं। पिछली वाली जो अपनी पिचहत्तर सौ सैंतालीस पदों की वैकेंसी थी उसकी हम लोग बात करते हैं। देखो, वो जो वैकेंसी है वो आपकी वैकेंसी कब आती है, वो आपकी वैकेंसी आती है एक सितंबर, एक सितंबर 2023 को ये वैकेंसी आती है। बिल्कुल सही बात है। और अभी आप लोगों को क्या बोला जा रहा है, मेरी बातों पे थोड़ा सा गौर करना। अभी आप लोगों को ये बोला जा रहा है कि 2025 की जो वैकेंसी है वो जनवरी में आएगी या मार्च के अंदर आ जाएगी। बिल्कुल सही बात है। तो जनवरी के अभी दो महीने बाकी हैं और मार्च के अभी लगभग पांच महीने बाकी हैं। बिल्कुल सही है बात। अब मेरी बात सुनो एक बार ध्यान से। वैकेंसी आपकी 2023 वाली, 23 में जो वैकेंसी आई थी पिचहत्तर सौ सैंतालीस पदों की, वो हमारी 1 सितंबर 2023 को आई थी। 1 सितंबर 2023 को आई थी। बिल्कुल सही बात है। लेकिन एक बात देखो कि इस वैकेंसी का जो पहले का प्रोसेस है वो कब से होना स्टार्ट हो गया था। एक अखबार के अंदर कटिंग आती है जिसमें बताया गया था कि इतने पदों का ऐलान एसएससी कर रही है, उसमें Delhi police के भी पद थे। यहां पे आप लोग देख सकते हैं पिचहत्तर सौ पचास पदों के बारे में बताया गया था। और ये कब बताया था एसएससी ने, ये बताया था न्यूज़पेपर के माध्यम से। कब पता लगा था, 12 अक्टूबर 2022 को। यानी कि 1 सितंबर को वैकेंसी आ रही है और 12 अक्टूबर को पता लग जाता है, यानी कि एक साल पहले आपके कितने पद होंगे वो आपको पता लग जाता है। लेकिन अभी जो वैकेंसी आने वाली है 25 में, क्या उसके पदों की संख्या आपको एग्जैक्ट पता लग गई है? नहीं लगी है ना। तो आप लोग सोचो कि जब पिछली वाली वैकेंसी के पदों की संख्या भी हमें एक साल पहले पता लग गई और एक साल बाद में वैकेंसी आ रही है, तो आज भी हमें वैकेंसी अगर पदों की संख्या आज भी पता लगती है तो आने वाली वैकेंसी कब आएगी, आप लोग अंदाजा लगा के देखो एक बार। दोबारा दूसरी चीजें मैं आपको दिखाता हूं।
यहां ये जो स्क्रीनशॉट है उसमें देखना, यहां पे जो वैकेंसी बताई गई है ना वो चौसठ सौ और तैतीस वैकेंसी है वो कांस्टेबल की बताई गई है। मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया, पिछली वाली डेट में जो कब की थी, ये डेट थी बाईस, बारह अक्टूबर 2022 की। बिल्कुल ध्यान से देखो एक बार, डेट को देखने पर आपको समझ में आएगा। ये डेट है 12 अक्टूबर 2022 की। उसके बाद हम लोग थोड़ा सा आगे आते हैं, 12 के बाद में 22 अक्टूबर को आते हैं। ये सारे वीडियो स्क्रीनशॉट लिए गए हैं, ये अपने चैनल पे ही आपको मिल जाएंगे, क्योंकि मैं हमेशा ऑथेंटिक चीजों पे ही बात करता हूं। इस वीडियो के अंदर उसके 10 दिन बाद में वीडियो आता है, उसमें एक आरटीआई हमें मिलती है और इस आरटीआई में बताया गया कि वैकेंसीज हैं वो आपकी चौसठ सौ तैंतीस वैकेंसी आने वाली है। क्योंकि वैकेंसी लेट थी तो प-, बढ़ना तो संभाविक था, आप लोगों को पता है। चौसठ सौ के बाद में ग्यारह बारह सौ वैकेंसी और बढ़ी और पिचहत्तर सौ सैंतालीस पे वैकेंसी आई थी। लेकिन फिर भी 1 सितंबर को वैकेंसी आती है आपकी, 1 सितंबर 2023 को, और 22 अक्टूबर 2022 में एक साल पहले लगभग, यानी कि 11 महीने पहले आपको पता लग जाता है कि चौसठ सौ तैंतीस वैकेंसी आने वाली है। उसके बाद थोड़ा सा और आगे चलते हैं, उसके बाद हम लोग 2 महीने और आगे चलें तो 30 दिसंबर 2022 को ये डेट वगैरह आप लोग देखो, इनके वीडियोस वगैरह भी देख सकते हो। इसके 2 महीने बाद में हमारा एक कैलेंडर एसएससी जारी करता है, क्योंकि देखो एक चीज मुझे बताओ, जब आपको आरटीआई में बता दिया 22 अक्टूबर को कि आपकी वैकेंसी चौसठ सौ तैंतीस आने वाली है, तो कैलेंडर में भी तो देना चाहिए ना। फिर उसके 2 महीने बाद कोई कैलेंडर आया तो उस कैलेंडर में आनी चाहिए ना वैकेंसी, लेकिन फिर भी आप देखो कैलेंडर के अंदर कोई वैकेंसी नहीं आती है। यहां पे 30 दिसंबर 2022 का एक वीडियो है जिसमें मैंने आपको कैलेंडर दिखाया हुआ है। ये देखो ऊपर कैलेंडर है और नीचे इसमें कोई भी कैलेंडर में वैकेंसी नहीं थी, लेकिन नीचे एक नोटिस डाल के आप लोगों का लिख दिया गया कि जो Delhi police की एमटीएस वैकेंसी है और कांस्टेबल की वैकेंसी है 2022 वाली, क्योंकि ये पहले 22 में आने वाली थी, लेट होके 2023 में आई थी, तो फिर वो जो वैकेंसी है वो Delhi police है उसके द्वारा ही कंडक्ट करवाया जाएगा। यानी कि इनका जो एमओयू साइन हुआ था वो खारिज हो गया। इन्होंने बता दिया कि हम लोग जो कैलेंडर में वैकेंसी देने वाले थे वो अब Delhi police से ही करवाएगा। और ये भी कितने पहले, लगभग आ-, 10 महीने पहले आप लोगों को एसएससी ने सूचित कर दिया, ठीक है। उसके बाद देखो आगे और चलते हैं, 30 दिसंबर के बाद में अब फरवरी के मंथ के ऊपर आ जाते हैं। फरवरी 2023 में मैंने आप लोगों के लिए वीडियो बनाई जब कोई आरटीआई वगैरह भी नहीं था, जब कुछ भी नहीं आया था। उस टाइम मैंने आपको बताया कि अब की बार जो वैकेंसी आएंगी वो पिचहत्तर सौ सैंतालीस पदों पे वैकेंसी आएंगी, और मैंने हर एक मेल की, फीमेल की और कैटेगरी वाइज भी मैंने सारी चीजें हैं वो आपको डिटेल के साथ बताई। कब बताई?
ये बताई है 25 फरवरी 2023 को, और वैकेंसी कब आई थी अपनी, 1 सितंबर 2023 को ये वैकेंसी आई थी। इसका मतलब क्या है कि मैंने आपको लगभग लगभग कितने मंथ पहले, मैंने आपको लगभग 7 मंथ पहले ये मैंने आपको बताया कि वैकेंसी आने वाली है 7547 और इतनी इतनी पोस्ट रहेंगी, ये मेल की और ये फीमेल की। ये इसी वीडियो का स्क्रीनशॉट दूसरा है, तो आप लोग यहां पे देख सकते हैं। ये मैंने कब बताया, ये मैंने बताया 25 फरवरी 2023 को। अब 25 फरवरी से थोड़ा सा आगे चलते हैं तो देखो हम लोग आ जाते हैं 25 फरवरी को ही मैंने आपको एक आरटीआई भी दिखाई, और इस आरटीआई में अब यहां पे आपको ये साफ नहीं दिख रहा होगा, बिल्कुल अगर साफ दिख रहा है तो आप लोग क्वालिटी बढ़ा के देख लेना, वरना ये वीडियो अपना यूट्यूब पे ही पड़ा हुआ है, आप यूट्यूब पे जाके सर्च करके देख सकते हैं, ये पुराने वीडियो में जाके आपको मिल जाएगा। इसी वीडियो में मैंने आपको बताया कि 7547 वैकेंसी के लिए आपका आरटीआई है, वो भी इसमें आपको बता दिया गया है कि 7547 वैकेंसी आएंगी, यानी कि फरवरी में ही आपको बता दिया गया और सितंबर में वैकेंसी आ रही है 7 माह बाद में, यानी कि पिछली जो वैकेंसी आई थी उसका 7 महीने पहले आपको ये पता लग जाता है कि वैकेंसी आएगी और इतने पदों के ऊपर आएगी। ठीक है बात। अब थोड़ा सा और आगे चलते हैं। अब मैं बात करता हूं मई के ऊपर आ जाते हैं, 19 मई को, और 19 मई को एक और कैलेंडर आता है एसएससी के द्वारा, और इस कैलेंडर में आपको वैकेंसी है वो देखने को मिलती है। जो एसएससी दिसंबर के मंथ में ये कह रही थी कि आपका कोई वैकेंसी नहीं आने वाला, अब Delhi police खुद वैकेंसी करवाएगी। फिर उसके बाद 5 महीने बाद में आपका एक कैलेंडर जारी होता है एसएससी के द्वारा, उसमें आपको Delhi police की वैकेंसी भी देखने को मिलती है। और ये भी देखो, ये वैकेंसी जब आई तो ये मई का मंथ चल रहा है, उसके बाद 1 सितंबर को वैकेंसी आती है, 1 सितंबर को वैकेंसी आती है, तो ये कितने मंथ हो गए आप लोग सोचो यार एक बार, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, 5 महीने पहले आपको एसएससी ने भी बता दिया कि आपकी वैकेंसी आने वाली है। बिल्कुल सही बात है, यानी कि 5 महीने पहले तो एसएससी खुद भी बता देगा कि वैकेंसी आने वाली है। बिल्कुल सही है। अब मैं आपको कुछ गणित है वो अपना भी समझाता हूं, देखो, और अभी तक इस वैकेंसी में आपको पता क्या लगा है वो देखो। अभी आपको सिर्फ और सिर्फ एक बात पता लगी है जो मैंने आज से 4 महीने पहले बता दी थी, लोगों ने उसको भी झूठ बोला कि ऐसा नहीं हुआ है, ये एमओयू 2022 के लिए है, 23 के लिए है, लेकिन मैंने आपको बिल्कुल सटीक जानकारी उस टाइम पे दी थी कि एमओयू है वो आपका साइन हो चुका है। ये भी आरटीआई आप लोग देख सकते हैं, इसमें आपका 24 और 25 साल के लिए यानी कि 2024 और 25 के लिए आपका एमओयू साइन होता है। और ये कितनी पोस्ट के लिए होता है, टोटल 5 पोस्ट के लिए होता है, जिसमें आपकी कांस्टेबल भी है, हेड कांस्टेबल भी है, एडब्ल्यूटीपी भी है, ड्राइवर भी है और एमटीएस भी है। टोटल 5 वैकेंसी के लिए आपका एमओयू साइन होता है 2024-25 के लिए।
तो अभी आपके पास में क्या है, अभी सिर्फ और सिर्फ ये पता है कि एमओयू साइन हो चुका है इन वैकेंसी के लिए। ना तो एसएससी का कोई कैलेंडर आया है, ना किसी न्यूज़पेपर में आया है, ना किसी आरटीआई में आया है कि इस मंथ में आपकी वैकेंसी आएगी। और एक चीज मैं आपको और दिखाता हूं, पीछे चलो। ये जब 19 मई को ये रिप्लाई आता है ना आरटीआई का, सॉरी इसके ओ, एक पीछे चलते हैं, ये फरवरी में जो अब आपका आरटीआई आता है ना, फरवरी के अंदर जो आरटीआई रिप्लाई आता है, इसके अंदर बताया गया है कि आपकी जो वैकेंसी है वो सितंबर 2023 में स्टार्ट होंगी। आगे टेंटेटिवली भी लिखा हुआ है, यानी कि इसके अप्रोक्स होंगी, और 1 सितंबर को ही आपके फॉर्म आते हैं। तो यहां पे आपको 7 महीने पहले आरटीआई के माध्यम से भी ये पता लग जाता है कि फलाने मंथ में जाके आपकी वैकेंसी आने वाली है। समझ रहे हो बात को? तो यहां पे अब मैं आपसे पूछता हूं, मुझे एक बात बताओ, मैं सारी चीजों पे बात करूंगा पर मुझे उससे पहले एक बात बताओ, अभी कौन सा मंथ आपका चला हुआ है? अभी ये अक्टूबर तो गया, अक्टूबर को छोड़ दो, ये आपका मान लीजिए नवंबर मंथ चला हुआ है, 5-7 दिन का और अक्टूबर बचा हुआ है, ये चला जाएगा। नवंबर का मंथ बचा हुआ है ना, आपके पास में अभी कोई न्यूज की खबर है, न्यूज की भी कोई न्यूज़पेपर की खबर नहीं है, कोई आरटीआई है उसमें बिल्कुल सटीक जानकारी नहीं है कि किस मंथ के अंदर वैकेंसी आएगी ना। एसएससी का जो कैलेंडर है उसके अंदर भी आप लोगों को कैलेंडर में भी अभी कोई जानकारी ऐसी नहीं दी गई है कि वैकेंसी आएगी। और मैंने आपको कई सारे स्क्रीनशॉट बताए जिसमें लगभग एक साल पहले भी आपको यह बताया गया है कि वैकेंसी आपकी 2023 में या फिर इतने पदों पे आएगी। और 7 से 8 महीने पहले आपको यह भी बता दिया जाता है कि सितंबर में आपकी वैकेंसी आएगी। कैलेंडर में भी 5 महीने पहले आपको बता दिया जाता है कि वैकेंसी है वो इस मंथ में आएगी। अब मुझे एक बात, मैं उसी लॉजिक को पीछे लेकर चलता हूं क्योंकि एसएससी उसी प्रोसेस पे काम करती है। आप लोग जितनी जल्दी करोगे, जैसे आप लोग बार-बार वीडियो देखोगे तो बार-बार वीडियो देखने से वैकेंसी थोड़ी आ जाएगी। एसएससी है वो आपके वीडियो देखने का थोड़ी इंतजार कर रहा है कि यार ये बच्चे परेशान हो रहे हैं, ये रोज वीडियो देखते हैं, चलो इनकी वैकेंसी निकाल देते हैं। ऐसा तो नहीं होने वाला ना, यानी कि वैकेंसी अपने तरीके से ही आने वाली है। अब आप लोग एक चीज मेरी आप लोग सुनिए, देखो लगभग मैं मान लेता हूं कि 5 मंथ पहले ही आपको पता लगता है कि आपकी वैकेंसी है वो अब आने वाली है, 5 मंथ का टाइम लेते हैं। तो अभी तो एसएससी का कोई कैलेंडर भी नहीं आया, नवंबर का मंथ है। मान लीजिए कि दिसंबर के अंदर ये कैलेंडर आता है या जनवरी के अंदर कैलेंडर आता है, मैं 1 जनवरी मान लेता हूं कि 1 जनवरी को आपका कैलेंडर है वो 2025 के अंदर एसएससी जारी करता है। ये एसएससी का कैलेंडर आप लोगों के पास में आता है। बिल्कुल ऑथेंटिक चीजें मैं आपको बता रहा हूं, ऐसा इसमें कुछ नहीं है। मैंने आपको स्क्रीनशॉट दिखाए हैं, उसके बिहाफ पे भी आप लोग देख सकते हैं। और जो मेरे सोचने का नजरिया है वो थोड़ा नेक्स्ट लेवल है, जितनी जानकारी वगैरह है वो भी नेक्स्ट लेवल है। तो मैं आप लोगों को गलत जानकारी देकर किसी गलत बहम में नहीं पालूंगा कि बस ये वैकेंसी जनवरी में आ रही है और आप लोग कोर्स ले लीजिए, आप लोग पढ़ाई करो, ये होने वाला है, वो होने वाला है। आप लोग डर के बैठ जाएं कि यार मैं 3 मंथ बचे हैं, मैं क्या ही कर लूंगा उसके अंदर।
अभी आप लोगों के पास में प्रॉपर टाइम है, मैं आप लोगों को हर वीडियो के अंदर बताता आता हूँ। तो यहाँ पे भी आप लोग देखो, अगर मान लीजिए 1 जनवरी को कैलेंडर आ जाता है, जो कि पता नहीं कि आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन हम लोग मान लेते हैं कि ये कैलेंडर 100% आता है, तो उसमें भी लगभग आपको 4 से 5 मंथ तो देंगे ना कि 4 से 5 मंथ के अंदर वैकेंसी आ रही है। ऐसा तो कभी नहीं हुआ कि आज कैलेंडर आया है और कल से फॉर्म स्टार्ट होने लग गए, ऐसा तो किसी भी वैकेंसी में नहीं होता है। एसएससी का कैलेंडर आप लोग उठा के देख लो, पिछले उठा लो यार, अगर नहीं नए आपके पास नहीं है तो पिछले उठा के देख लो, पता तो लगेगा ना भाई। जो चीजें जिस हिसाब पे जिस पैटर्न पे होती हैं वो आपको पता तो आपको एक्चुअल में लगेगा ना। तो यहाँ पे अगर जनवरी में भी कैलेंडर आता है तो 4 से 5 मंथ बाद में तो आपकी मिनिमम वैकेंसी आएगी। हो सकता है इसमें भी ये बोल दिया जाए कि 7 महीने बाद में आ रही है, 1 साल के बाद में आ रही है, कुछ भी बोल सकते हैं, उनके पास कैलेंडर होगा उसी हिसाब से तो वैकेंसी देंगे ना। तो यहाँ पे अगर 4-5 मंथ भी लेते हैं, जनवरी से 5 मंथ भी हम लोग लेते हैं, तो आपका मई जून ही आ जाता है। क्या आ जाता है? मई जून ही आ जाता है। यानी कि आप लोग अब बिल्कुल श्योर हो गए होंगे मेरी बातों से, क्योंकि मैं सिर्फ आपको वीडियो 5 मिनट की वीडियो बना के ये नहीं बोलना चाहता कि वैकेंसी मई में आने वाली है। कुछ तो आपके पास में लॉजिक होना चाहिए, सर आप किस बिहेव पे ये बोल रहे हैं। तो यहाँ पे आपको मई जून से पहले मेरे हिसाब से वैकेंसी देखने को नहीं मिलेगी। अगर ज्यादा ही जल्दी होता है एसएससी को, बिल्कुल ही एसएससी मरने को जा रही है और उसको ज्यादा ही कांस्टेबल की जरूरत है, Delhi police में आग लग चुकी है और वहां पे आप लोगों को बुलाया जाए आग बुझाने के लिए, तो भी ये वैकेंसी मार्च से पहले किसी भी कंडीशन में नहीं आ रही। ये तो मान के चलते हो ना आप लोग। तो ये वैकेंसी अगर मान लीजिए, अब मैं आपको एक चीज और समझाता हूं, जैसे मान लीजिए आपकी वैकेंसी मार्च से, मार्च से और जून में आती है, कम से कम, ये तो है कम से कम, तो अभी आपके पास कितना टाइम है? अभी आपके पास 2 मंथ इस साल के हैं, 3 मंथ मार्च के आसपास के हैं, 2 मंथ इस साल के हैं, और अगर जून में आते हैं तो 6 मंथ वो आपके पास है। यानी कि एक तरफ आपके पास 5 महीने हैं और एक तरफ आपके पास में 8 महीने हैं। ये वैकेंसी सिर्फ आने के डेट में आपको बता रहा हूं, अभी एग्जाम नहीं हुआ है, अभी एग्जाम नहीं हुआ है, आप लोग समझो और सोचो और फिर आप लोग इस वीडियो को समझने की कोशिश करो। अगर 5 मार्च में आपकी वैकेंसी आती है तो उसके बाद में 3 मंथ का आपको टाइम मिलेगा, यानी कि टोटल 8 मंथ आप लोगों के पास में है अभी तैयारी करने के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट जरूर करके जाना और ये जरूर लिखना कि आप लोग किस स्टेट से आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में अगर आप लोगों की जून के अंदर वैकेंसी आती है तो 3 मंथ तो मैंने आपको बिल्कुल बेसिक बताए हैं जो एग्जाम करवाने के लिए लेता ही है, क्योंकि वैकेंसीज में फॉर्म आप लोगों ने देखा ना, एमटीएस के अंदर 56 लाख फॉर्म भरे गए, तो Delhi Police Constable में भी 35 लाख फॉर्म भरे जाएंगे। उन लोगों का एग्जाम शेड्यूल बनाने में ही एसएससी को 3 महीने का टाइम लग जाएगा।
क्योंकि कॉलेज वगैरह सारे फ्री करवाने पड़ते हैं, खाली टाइम भी देखना पड़ता है, अर्धवार्षिक पेपर ना हो, स्कूलों के पेपर ना हो, कॉलेजों के पेपर ना हो, उस टाइम पे एग्जाम करवाना पड़ता है। ऐसे थोड़ी बातों में एग्जाम हो जाएगा कि हाँ भाई मन मर्जी की कॉलेज है और अपनी खुद की लैब वगैरह है और करवा दिया। एसएससी को भी लैब हायर करनी पड़ती है एग्जाम करवाने के लिए। सारी गवर्नमेंट जो सेंटर्स हैं उनके अंदर एग्जाम नहीं होता है, इस चीज को भी समझो आप लोग। तो अगर जून के अंदर भी वैकेंसी आती है तो तीन मंथ तो कम से कम आपको मिलेंगे तैयारी करने के लिए। तो यहाँ पे अभी आपके पास में ग्यारह मंथ का टाइम है जो आप लोगों के पास में तैयारी के लिए बिल्कुल सफिशिएंट है। अगर कोई बच्चा ये कहता है कि मैं आज जीरो लेवल पे हूं, मुझे तैयारी करनी है, तो आप लोग आठ महीने में भी इस पेपर को उखाड़ सकते हो। और जो बच्चा ये कहता है कि मैं बिल्कुल ही जीरो हूं, मैं तो खाई में पड़ा हुआ हूं, मैं तो कुएं में पड़ा हुआ हूं और फिर मुझे तैयारी करनी है, तो फिर तेरे पास ग्यारह मंथ हैं बच्चे, अभी आराम से तैयारी करो, कोई जल्दबाजी मत करो। अभी आपके पास में प्रॉपर टाइम है, पहले अपना सिलेबस पूरा करो। हम लोग बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोगों को सिलेबस करवा रहे हैं। हमारे अगर कोर्स के जैसा आप लोगों को कोर्स कोई करवा दे तो मैं गारंटी देता हूं आप लोगों को बैच है वो फ्री देंगे। यानी कि कंटेंट है वो सेम होना चाहिए, जिस तरीके से हम लोग पढ़ाते हैं टीचिंग स्टाइल वो सेम होना चाहिए, जो चीजें हम लोग प्रोवाइड करवा रहे हैं वो आपका सेम होना चाहिए। अभी कोर्स के ऊपर ऑफर है दीपावली तक, तो आप लोग इस ऑफर में इस बैच को परचेज कर सकते हैं। साढ़े तीन सौ रुपये में ये बैच आपको मिल जाएगा। और मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूं, जो बच्चे स्किप वगैरह करके अगर वीडियो किसी ने देखा है तो ये बैच हमारा है, साढ़े तीन सौ रुपये में आपको मिल जाएगा। इस नंबर पे आप लोग WhatsApp पे मैसेज करके आप लोग क्यूआर कोड मुझे कर सकते हैं। अगर किसी को WhatsApp नंबर शो ना करें सेव करने के बाद भी, तो मुझे इस नंबर पे आप लोग कॉल कर लेना, आपको साढ़े तीन सौ रुपये में बैच मिल जाएगा। इस बैच में आपको लाइव क्लास है, रिकॉर्ड क्लास है, पीडीएफ, प्रैक्टिस पीडीएफ, सौ से ज्यादा स्पेशल जीके जो स्टैटिक जीके के टॉपिक है वो करवा रहे हैं। एक हजार से ज्यादा लाइव क्लासेज होंगी, चौबीस सौ से ज्यादा सब्जेक्टिव टेस्ट मिल रहे हैं, जैसे हिस्ट्री के दो सौ अलग है, पॉलिटी के दो सौ अलग हैं, मैथ के दो सौ अलग हैं, रीजनिंग के दो सौ अलग हैं, कंप्यूटर के अलग हैं। एवरी संडे मॉक टेस्ट होता है, मॉक टेस्ट अभी एक दो संडे के अंदर मिल रहा है, फिर आपको रेगुलर भी मिलने लग जाएगा। एक्सपर्ट फैकल्टी है सारी की सारी, जिसे दस से बारह सालों का एक्सपीरियंस है। साथ में स्पेशल गाइडेंस और ग्रुप भी आपको बैच में मिल जाता है, WhatsApp पे भी आपको मिल जाएगा। हेड रिटन नोट्स वगैरह भी मिलते हैं, प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस वगैरह मिलते हैं, सारी all over about Delhi police constable सारा मटेरियल आपको इसी बैच के अंदर मिल जाता है। ये एक बड़ा बैच है। इस बैच को केवल साढ़े तीन सौ रुपए में देने का ये पर्पज है कि हम आप लोगों तक पहुंचना चाहते हैं, हम लोग दिखाना चाहते हैं कि हम लोग भी अच्छे तरीके से तैयारी करवाते हैं, ठीक है। उसके बाद में ये जो बुक है वो आप लोग परचेज कर सकते हैं केवल एक सौ छब्बीस रुपए, और आपके एरिया से रिलेटेड जो डिलीवरी चार्ज है उसके हिसाब से ये मिल जाएगी, लगभग डेढ़ सौ रुपए के आसपास आपको मिलेगी। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जिस साइट पे ये बुक मिल रही है। और ये जो बुक है इसके लिए आप इस वाले कोड का उपयोग करेंगे तो दस परसेंट का और आपको ऑफ मिल जाता है उसके ऊपर भी। तो इस Coupon Code को जरूर से अप्लाई कर लेना। पंद्रह रुपए भी बच रहे हैं तो अपना क्या ही जा रहा है, और जो वेबसाइट वाले हैं वो आपको छूट दे रहे हैं तो वो उनकी तरफ से है। बाकी एक सौ छब्बीस रुपए मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूं, क्योंकि ये जो बुक है ना इससे बेस्ट अगर बुक मिल जाए तो इस बुक को भी रोड पे फेंक देना, आप लोगों के जो पैसे हैं आप लोगों के खाते में पहुंच जाएंगे। लेकिन बिल्कुल जेन्युइन इसका रिव्यू मेरे को देना कि सर इसके अंदर ये वाली कमी मेरे को लगी और इससे बेस्ट कोई बुक है तो मुझे बता देना, ये बुक आप लोगों को फ्री है वो पहुंचा देंगे। क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी सारी बुक है, हम लोगों ने सब कुछ देख रखा है, सब कुछ पढ़ रखा है, तब जाके ये बुक है वो तैयार करी है। और इससे बेस्ट ना तो कुछ हो सकता है। अच्छे अच्छे टीचर्स हैं वो इस बुक से पढ़ा रहे हैं, ये गारंटी है। आप लोग जब मिलान करके देखोगे ना इसका सिलेबस जो अंदर लिखा हुआ है वो अच्छे अच्छे टीचर्स, मैं अब नाम नहीं लेना चाहूंगा, आप लोगों को पता है फिर कंट्रोवर्सी स्टार्ट हो जाती है, लेकिन उनका एक बार सिलेबस मिला के देख लेना, इस बुक से मिलेगा आपको, ठीक है। तो ये सारी चीजें मैंने आप लोगों को समझा दी है। अब कुछ चीजें और जैसे नए बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं तो उनके लिए मैं बता दूं भाई, जैसे इस तरीके से age होती है, अगर आप जनरल से ईडब्ल्यूएस से अठारह से पच्चीस होते हैं, ओबीसी में अट्ठाईस तक होती है, एसटी एससी में तीस तक होती है, बॉयज और गर्ल्स सबके लिए है। उसके बाद में अगर मैं बताना चाहूं तो इसमें चार सब्जेक्ट होते हैं। अगर कोई बिल्कुल ही नया बच्चा है तो इस तरीके से मैथ पंद्रह, रीजनिंग पच्चीस है, कंप्यूटर दस नंबर है और जीके जीएस पचास नंबर के होते हैं। नब्बे मिनट का आपको टाइम मिलता है, सौ क्वेश्चन आपको मिलते हैं। नेगेटिव मार्किंग है वो एक बटा चार रहते हैं, यानी कि चार क्वेश्चन करोगे तो गलत कर दोगे तो एक नंबर आपका कट जाएगा। फिजिकल की बात करें तो हाइट की बात कर लेते हैं। अगर आप जनरल से, ईडब्ल्यूएस से, ओबीसी, एससी से हैं तो आपकी हाइट है वो एक सत्तर रहेगी बॉयज के लिए, ये है बॉयज के लिए। और अगर आप एसटी बॉयज हैं, यानी कि एसटी के अंदर मीणा हो आप और लड़के हो तो एक सौ पैंसठ हाइट भी आपकी चल जाएगी Delhi police में। ये जो हाइट है ये आपकी गर्ल्स के लिए है, गर्ल्स के लिए तो जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर है, लेकिन गर्ल्स में एससी गर्ल्स को भी छूट दी गई है, एसटी को भी दी गई है, एक सौ पचपन सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। तो ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी। अब मैं आप लोगों को ये संक्षिप्त में बता देता हूं कि इसका नोटिफिकेशन वगैरह कब आपको देखने को मिल सकता है। तो कैलेंडर के अंदर तो ये कभी भी आए, कैलेंडर के अंदर ये वैकेंसी आप लोगों की कभी भी आए, लेकिन इसके जो फॉर्म है वो मेरे हिसाब से जून दो हज़ार पच्चीस के आसपास ही आपको देखने को मिलेंगे। बाकी एग्जाम है वो आपका उसी हिसाब से, जैसे जून में वैकेंसी आती है तो सितंबर से नवंबर के बीच में ही आपका एग्जाम होगा, जो हर बार होता है एसएससी का। और अगर और भी ज्यादा जानकारी लेनी है तो इस वीडियो के नीचे आपको WhatsApp चैनल है उसका लिंक भी आपको मिल जाएगा, साथ में WhatsApp number भी है। आप लोग अगर लिंक से ज्वाइन नहीं कर पाते हैं तो ये नंबर भी आप लोग ले सकते हैं, साथ में टेलीग्राम चैनल का लिंक भी आपको मिल जाएगा, तो उसको ज्वाइन एक बार जरूर से आप लोग कर लीजिए।
ठीक है। और ऑफर के लिए मैंने आपको बता दिया, ऑफर बहुत जरूरी है क्योंकि इससे हम लोगों को भी फायदा है, फायदा तो है ही, बैच बिकेंगे तो पैसे भी आएंगे, सीधी सी बात है। लेकिन आप लोगों को ज्यादा फायदा है कि साढ़े तीन सौ रुपए में आपको कंप्लीट मटेरियल एक साथ और पूरे जो टीचर जिसने सिलेक्शन लिया है ना वो आपको पढ़ा रहे हैं, क्योंकि उनको पता है भाई 2020 के अंदर दो सौ पिचासी रैंक और 78.31 नंबर ये मैंने स्कोर करा। 2017 में भी 75 नंबर का स्कोर करा था। और आप लोगों को पता है घर के अंदर लगभग सारे लोग Delhi police के अंदर काम कर रहे हैं, सारे दोस्त जितने भी आस पड़ोस के जितने भी जानते थे सबको Delhi police में अभी तक सिलेक्शन दिलवा चुके हैं। और 1500 प्लस ज्यादा बच्चों को हम लोगों ने ड्राइवर के अंदर और कांस्टेबल के अंदर भी सिलेक्शन दिलाया है अभी तक, कांस्टेबल स्पेशल Delhi police के लिए। और एकमात्र LAST EXAM ही है जो स्पेशल Delhi police के लिए वीडियोज बनाता है और इसके लिए स्पेशल बैच है वो हमारा रहता है हमेशा। तो आप लोग इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी बुक वगैरह का लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, परचेज आप लोग कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही रखता हूं। उम्मीद करता हूं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है ना वास्तव में, तो इस वीडियो को लाइक जरूर करके जाना, आप लोग लिख के जाना कि आप लोग किस स्टेट से इस वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।